नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ। जिन्होंने मेरा यह चैनल सब्सक्राइब किया है उनका भी स्वागत है। और दूसरी बात की कई सारे मित्रों की ओर से मुझे अच्छे से प्रतिभा भी मिल रहे हैं, उन सभी का भी धन्यवाद। अब दूसरी बातें न करते हम अपने टॉपिक पे आते हैं, जो है how to grow garlic in garden organic. तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जो चीज़ें इस प्रक्रिया के दौरान ज़रूर पड़ सकती है उनके बारे में भी जल्दी से जान लेते हैं। हमें इस प्रक्रिया के लिए garlic यानी कि लहसुन, खाद जो कि organic हो, अच्छी सी जगह, खोदने के लिए बेलचा या फावड़ा, मिट्टी को समांतर करने के लिए कांटा और आखिर में पानी। तो चलो दोस्तों, अब हम अपने गार्डन में चलते हैं जहां हमें garlic यानी कि लहसुन ऑर्गेनिकली उगाना है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जहां भी लहसुन उगाने हैं उस मिट्टी को अच्छे से खोद लेना है। खोदने के बाद इस जगह को ऐसे ही पानी डाले बिना 24 घंटों के लिए छोड़ देना है। अब 24 घंटों तक सुखाने के बाद सबसे पहले हमें मिट्टी को बारीक तोड़ लेना है, जो हम कांटे की मदद से कर सकते हैं। मिट्टी को तोड़ने के बाद हमें एक सीधी रेखा में लंबी सी पाली बना लेनी है, जो कि 2 से 3 इंच तक ऊंची हो। इसके बाद अब हमें लहसुन की बुआई करनी है। तो इसके लिए हमें हमारी ज़रूरत के हिसाब से अच्छे से बड़े वाले लहसुन यानी कि garlic लेने हैं और उनको इस तरह अलग कर देना है, तोड़ देना है। यहाँ आप इस कली के दो हिस्से देख सकते हैं, एक हिस्सा पूंछ वाला और दूसरा जरा नुकीला है। अब पाली के बीच के हिस्से में हाथ से आधे इंच गहराई में garlic की कली को बोना है, इस तरह, जिससे इसका नुकीला हिस्सा थोड़ा सा ज़मीन से बाहर रहे।
garlic की बुआई हो जाने के बाद हमें उसके ऊपर वापस हल्की सी मिट्टी की एक परत लगा देनी है। इस परत को हमें दबाना नहीं है, इसे खुली ही रहने देनी है, जिससे लहसुन यानी garlic की कलियों तक हवा पहुँच सके। अब garlic के ऊपर मिट्टी की परत डालने के बाद हमें उसके ऊपर हल्के पानी की बौछार करनी है। याद रहे, हमें पानी की बौछार करते वक्त यह ध्यान रखना है कि पानी की जो धार है उसके प्रेशर से मिट्टी ज़्यादा दब न जाए या garlic की कली के ऊपर से धूल के हट न जाए। और हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि पहले दिन आसपास की सभी जगह को पानी से भिगो देना है और हमें दूसरे दिन ज़्यादा पानी डालना है। बस यहाँ हमारा बुआई का काम पूरा होता है। अब हमें पाँच से छः दिन राह देखनी है। पाँच से छः दिन के बाद हम देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ हमने garlic की कलियाँ डाली थी उसमें से हल्के हल्के से स्प्राउट्स निकले हुए हैं। हम दूसरे दो से चार दिन बाद देखेंगे, तब हमें garlic के पौधे में बढ़ोतरी नजर आएगी। बस अब हमें इन्हें थोड़े थोड़े दिनों के अंतर पे पानी देना है और 90 से 120 दिन तक राह देखनी है। उसके बाद इन्हें हमें ज़मीन से निकाल लेना है। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का शुक्रिया। हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करना याद रखें और अपने पहचान वाले और दोस्तों को भी ज़रूर से बताएं। आप हमसे फेसबुक और ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।